अंडे देने वाली बत्तख। एक गाँव के घर में एक बूढ़ा बूढ़ी रहते थे। उनकी एक पालतू बत्तख थी। बत्तख रोजाना सोने का एक अंडा देती थी। एक दिन बूढ़ा बूढ़ी के दिमाग में एक विचार आया, बत्तख रोज एक सोने का अंडा देती है, इसलिए उसका पेट जरूर सोने के अंडों से भरा होगा। उन्होंने सोचा कि बत्तख का पेट काटकर वो सभी सोने के अंडों को एक साथ प्राप्त कर सकते थे। उन्होंने तुरंत चाकू से बत्तख का पेट काटा, पर बत्तख के पेट में कोई भी अंडा नहीं निकला। बाकी सभी बत्तखों की तरह वो बत्तख भी मांस और खून की ही बनी थी। उसके बाद बूढ़ा बूढ़ी सोने का अंडा देने वाली बत्तख की मौत पर रोने लगे। बच्चों, हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।